4 पढ़ने जा रहे हैं साइंस बुक का, जिसका नाम है sorting materials into group. मतलब इस हेडिंग से ही पता चलता है कि किसी भी पदार्थ को, किसी भी वस्तु को ग्रुप में हम लोग इसमें हम लोग छांटने का प्रयास करेंगे और इसमें किस तरीके से कि कौन कौन सा चीज़ किस कैटेगरी में आता है, किस ग्रुप में आता है, उसके क्वालिटी क्या है, उन सारे चीज़ों के बारे में हम लोग इस चैप्टर में जानेंगे। कौन सी, सी वस्तु की क्या खासियत है, उन सब सारे चीज़ों के बारे में हम लोग इस इसमें बात करने वाले हैं और उसके बेसिस पे हम लोग ग्रुपिंग करने वाले हैं कि कौन सा कोई भी ऑब्जेक्ट या मटेरियल किस कैटेगरी में आता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, पहला हेडिंग है ऑब्जेक्ट अराउंड अस, जो वस्तुएं हमारे आसपास की हैं, तो हम लोग उसको पहले कैटेगराइज करने का, ग्रुपिंग करने का प्रयास करेंगे और इसमें देखेंगे। We have seen that our food and cloth have so many variety in them. Not just food and cloth, there is a, such a vast variety of objects everywhere. We see around us chair, chair, bullock cart, a cycle, cooking utensils, books and clothes, toys, water, stones and many other objects. All these objects have different shapes, color and uses. इसमें देखिए, हम लोग जो भी चीज़ अपने आसपास देखते हैं, हम लोग खाना देखते हैं, अपना कपड़ा देखते हैं, तो इन सारे चीज़ों में वैरायटी, सारा खाना एक जैसा स्वाद का नहीं होता, एक जैसा नहीं होता है, या फिर कपड़ा एक जैसा नहीं होता। हम लोग प्रीवियस वीडियोज़ में हम लोगों ने बात कर लिया कि क्लॉथ किस किस फाइबर से बनता है, तो ये इन सब चीज़ों के बारे में हमने उन्हें जान लिया है कि बहुत सारी वैरायटी होती है हर चीज़ की। तो इसमें हम लोग देखेंगे कि जितने भी चेयर, बुलॉक कार्ट, साइकिल, ये सब चीज़ अलग-अलग ऑब्जेक्ट हैं और अलग-अलग इनका शेप है और अलग-अलग इनका यूज़ भी है और इनका ये अलग-अलग चीज़ों से भी बने हुए हैं, हर चीज़ एक चीज़ से नहीं बना हुआ है। तो इसमें हम लोग को देखना होगा कि कौन सा मटेरियल किससे बना हुआ है। जैसे कि अगर हम लोग लकड़ी की बात करते हैं तो लकड़ी से क्या-क्या बन सकता है, तो उन सारी चीज़ों को अलग, किसी मेटल से क्या बन सकता है, तो उन सारे चीज़ों को अलग कर सकते हैं। तो यही चीज़ हम लोग को इस चैप्टर में करना है। ठीक है, Look around and identify objects that are round in shape. Our, our list may include a rubber ball, a football and a glass marble. If we include objects that are nearly round, our list could also include objects like apples, oranges and an earthen pitcher, घड़ा। वो है कि आप अपने आसपास के किसी भी ऑब्जेक्ट को देख लीजिए जो कि उसमें कैटेगराइज करना है, आपको ग्रुपिंग करना है, जो कि राउंड शेप का हो, गोल शेप का हो, तो आप क्या कैटेगराइज उसमें करेंगे? रबर का बॉल कर देंगे, फुटबॉल कर देंगे, जो कंचा होता है ग्लास का मार्बल जो होता है वो उसको बोल देंगे कि राउंड शेप का है। अगर वहीं नियरली राउंड की बात करें तो हम लोग एप्पल को कि लगभग गोल सा होता है, ऑरेंज का लगभग गोल सा होता है, घड़ा लगभग, तो इन सारी चीज़ों को हम लोग ग्रुप कर देंगे, ठीक है। Suppose we are looking for objects that are edible. We might include all the item that we have listed in table 1.1, 1.2 and 1.3 in chapter 1. देखिए अगर हम लोग राउंड शेप की अभी बात कर ली हम लोगों ने कि राउंड शेप के जो चीज़ उसको ग्रुप कर दिया, अगर हम वहीं देखें वैसे ऑब्जेक्ट जिसको हम लोग खा सकते हैं, ठीक है, तो हम लोगों ने टेबल 1.1 जो कि चैप्टर 1 में मैं पढ़ाया हूँ, जिसमें खाने वाले जितने भी मटेरियल है उन सारे चीज़ों को कि कौन सा मटेरियल किससे बनता है, तो वो सारे को कैटेगराइज करना है, ठीक है। We might also find the sum of these round shape object we just listed out and also this group. और हम लोगों को क्या करना है इसमें, ये जो राउंड शेप का अभी हम लोगों ने किया उसको लिस्ट करना है, ठीक है। Let us say we wish to make a group of object that are made of plastic. अब बोल रहा है कि मान चलो अब किसका ग्रुप करते हैं, अभी राउंड शेप का हुआ, एडिबल चीज़, एडिबल मतलब ईटेबल जो खाने योग्य चीज़ होता है, तो उसका हम लोगों ने ग्रुप कर लिया। अब ऐसे वस्तुओं का हम लोग ग्रुपिंग करने वाले हैं जिसमें प्लास्टिक के जो चीज़ बना हो, जैसे कि बकेट हो, बाल्टी हो गया, lunch box, toy, water container, pipe and many such objects may find a place in this group. बहुत सारी चीज़ें हम प्लास्टिक के जो चीज़ प्लास्टिक से बनते हैं तो उस सारी चीज़ों को ग्रुप में कर सकते हैं। There are so many ways to group object. In the above example, we have grouped object on the basis of their shape or the material they are made from. जितना भी हम लोगों ने ऊपर देखा तो हम लोग उसके शेप के आधार पे हम लोगों ने किया, वो चीज़ किससे बनता है, कोई मटेरियल किससे बनता है, उसके आधार पे हम लोगों ने किया ग्रुपिंग किसी ऑब्जेक्ट का, ठीक है।
All objects around us are made of one or more materials. These materials may be glass, metal, plastic, wood, cotton, paper, mud or soil. Can you think of more example of materials? देखिए, कोई भी जितना भी ऑब्जेक्ट होता है ना, सब एक या एक से ज़्यादा चीज़ों से बना होता है। अब जैसे कि प्लास्टिक का कोई चीज़ बना है तो ये ज़रूरी नहीं पूरा प्लास्टिक का, प्लास्टिक में क्या वो पेट्रोलियम से बनता है, और भी बहुत सारे ऐसा चीज़ मटेरियल मिलाया गया होगा जिससे कि वो एक चीज़ फॉर्म हुआ होगा। जैसे कि आप कोई मटेरियल ग्लास ही ले लो, मेटल ले लो, कोई मेटल का कोई सामान ले लो, तो क्या है उन सारे चीज़ों को कुछ मिलाकर बनता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है कि कोई भी मान लीजिए अगर दरवाज़ा ही कोई चीज़ बनाना है, कोई ऑब्जेक्ट ही, ठीक है, तो उसमें क्या लग सकता है, ग्लास लग सकता है, शीशा, कोई मेटल धातु भी लग सकता है उसमें। तो इन सारे चीज़ों को किसी ना किसी, क्या है, कोई भी ऑब्जेक्ट एक चीज़ से नहीं बनता है, एक से ज़्यादा चीज़ों से बनता है, ठीक है। लेटेस्ट कल एक्टिविटी वन में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। Let us collect as many object as possible from around us. Each of us could get some everyday object from home and we could also collect some object from the classroom or from outside the school. What will we have in our collection? Chalk, pencil, notebook, rubber, duster, a hammer, nail, shop, spoke of wheel, bat, matchbox, salt, potato. We can also list objects that we can think of but cannot bring to the classroom. For example, wall, tree, doors. देखिए वो एक्टिविटी नंबर वन में बोल रहा है कि आप वैसे ग्रुप कीजिए वैसे चीज़ों का जो चीज़ आप अपने आसपास देखते हैं, अपने घर में देखते हैं, अपने क्लासरूम में देखते हैं, तो उन सारी चीज़ों को आप लिस्टेड कीजिए। जैसा कि यहाँ पे दिया है कि आप क्या पाएंगे कि चौक आपको मिल जाएगा, pencil, notebook, rubber, duster, hammer, nail, shop, spoke of wheel, ठीक है, ये सब चीज़। अगर वहीं हम लोग बात करें कि जो चीज़ हम लोग ला नहीं सकते हैं, जैसे कि बाहर कोई पेड़ वगैरह है, कोई दीवार है, कोई ट्रैक्टर, वो चीज़ हम लोग नहीं ला सकते, ठीक है, जो कि वो हमारे ऑब्जेक्ट में लिस्टेड नहीं है, उसको क्लासरूम में नहीं ला सकते, तो वो सब चीज़ को सोच सकते हैं, ठीक है। Separate all objects from this collection that are made from paper or wood. This may we have the divided all objects into two groups. One group has objects that are made from paper or wood, while the other group has The object that are not made of these materials. Similarly, we could separate the things that are used for preparing food. तो देखिए कह रहा है कि जितनी भी चीज़ें आपने कलेक्ट की अब उसको दो भाग में बांटना है आपको। एक ग्रुप में वैसे चीज़ों को रखना है जो कि कागज़ और लकड़ियों से चीज़ें वो बनी हो, और एक ग्रुप में ऐसे देखना है जो इन सारे पेपर और वुड से ना बने हो, ठीक है। और वैसे भी वो भी चीज़ को सेपरेट कर सकते हैं जो कि खाना बनाने के यूज़ में है। तो ये इस एक्टिविटी में ये चीज़ आपको करना है, ठीक है। Let us be a little more systematic. List all objects collected in table 4.1. Try to identify the material that each one is made of. It would be fun to make this a large table collecting information about us as many objects as possible. It may seem difficult to find out the material out of which some of these objects are made. In such case, discuss with your friend, teachers and parents to identify the, the material. और इस एक्टिविटी में कह रहा है कि एक टेबल आपको बनाना है, जैसे कि 4.1 में मैं दिखाऊंगा आपको, उस तरीके से बनाकर और वो सारी चीज़ों को कैटेगराइज करना है कि वुड से क्या बना है, पेपर से क्या बना है और अदर थिंग्स जो भी है उससे क्या-क्या चीज़ें बनी हैं, और फिर उसको पहचानना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको करना है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे कि ऑब्जेक्ट है, ठीक है। ऑब्जेक्ट में जैसे प्लेट हो गया, प्लेट किससे बन सकता है, तो स्टील, ग्लास, प्लास्टिक और, और जिससे भी बन सकता है, ठीक है। और पेन का तो प्लास्टिक और मेटल से बन सकता है। तो ये चीज़ कैटेगराइज हो गया, ठीक है। अब activity number 2, table 4.4 list some common materials, you can also add more material in. अब देखिए इसमें और भी मटेरियल का वो यूज़ करना है। हाँ, और जितना भी अब किए हैं इसमें हम लोगों ने कैटेगराइज करना है। और टेबल एक्टिविटी नंबर 2 में हम लोग को ये करना है कि वो, वो सारी चीज़ों को करना है जो कि कोई एक ऑब्जेक्ट से क्या-क्या चीज़ बन सक बनने की संभावना है या फिर बन सकती है, वो उन सारी चीज़ों को कैटेगराइज करना है, ठीक है। Column 1 that are known to you, now try to try and think of everyday object you know that are made of mainly और of this material and list them in column 2। तो इसमें कह रहा है कि वो उन सारी चीज़ों को एवरीडे ऑब्जेक्ट को रखना है जो कि उससे क्या-क्या चीज़ बना हो, वो चीज़ आपको इसमें टेबल 4.2 में करना है। जैसे वुड से, वुड से क्या chair, table, plough, bullock cart and its wheel बन सकता है, ठीक है। पेपर से क्या बन सकता है, बुक, नोटबुक, ये। लेदर से क्या बन सकता है, शूज़ वगैरह, बेल्ट वगैरह बन सकता है। प्लास्टिक से बकेट वगैरह, ठीक है। कॉटन से आप बता दीजिएगा कमेंट करके, कॉटन से आपको क्लॉथ बनता है, फिर से गद्दा वगैरह बन जाता है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें।
What do we find from this table? First, we group object in many different way. We then found that object around us are made of different material. At time, an object is made of a single material. An object could also be made of many materials, and then again one material could be used for making many different objects. What decide which material should be used? तो कह रहा है कि हम लोगों ने क्या देखा कि एक एक कोई ऑब्जेक्ट अलग-अलग मटेरियल से बन सकता है, तो वहीं दूसरी तरफ एक मटेरियल से अलग-अलग ऑब्जेक्ट बन सकता है। जैसे कि हम लोगों ने टेबल 4.1 में क्या देखा, प्लेट किससे बन सकता है, स्टील, ग्लास, पेपर से बनता है, ठीक है, ये सब चीज़ों से बन सकता है। वहीं वेरियस वहीं देखा जाए टेबल फोर पॉइंट टू में हम लोग देखेंगे तो उसमें देखेंगे कि वुड से क्या क्या, चेयर, टेबल, बहुत सारी चीज़ एक मटेरियल से बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स बन सकते हैं, ठीक है। अब पढ़ते हैं प्रॉपर्टी ऑफ मैटर कि मटेरियल पदार्थ के गुण क्या होते हैं, ठीक है। Have you ever wonder why tumbler is not made with a piece of cloth. तो बोल रहा है इसमें कि कभी सोचा है तुमने कि जो ग्लास होता है वो कपड़े का क्यों नहीं बना होता है। Recall our experiment with the piece of cloth in chapter 3 and also think keep in mind that we generally use a tumbler to keep a liquid. Therefore, we would it not be silly if we were to make a tumbler out of cloth. What we need for a tumbler is glass, plastic, metal or other such material that will hold water. Similarly, it would not be wise to use paper-like material for cooking vessel. तो देखिए इसमें बोल रहा है कि मटेरियल का गुण क्या होता है। तो बोल रहा है कि इसमें अगर हम वहीं बात करते हैं, अगर पानी को रखना है तो क्या कर सकते हम लोग कपड़े का कभी नहीं बनाते हैं। और वहीं हम चैप्टर 3 में हम लोग जैसा कि पढ़ सकें पढ़ लिए हैं कि कपड़े से कपड़े का ऐसा होता है, उस वो चीज़ होल्ड ही नहीं कर सकता है पानी को, ठीक है। तो जनरली क्या होता है कि जो टम्बलर जिसको ग्लास जो है वो क्या बना होता है, शीशे का बना होता है या फिर प्लास्टिक का या फिर किसी मेटल का बना होता है, ठीक है। हम ये तो मूर्खता हो गई कि हम लोग अगर कपड़ा से बनाए तो, और आप जानते हैं कि कपड़ा किससे बनता है, फाइबर से बनता है ही, तो उसमें बहुत सारे छिद्र जैसा होता है, तो पानी तो उसमें होल्ड ही नहीं कर पाएगा। तो ये और वहीं हम लोग नहीं कर ये भी नहीं कर सकते पेपर का या फिर किसी ऐसे चीज़ का नहीं यूज़ कर सकते कुकिंग वेसल में भी, ठीक है, खाना बनाने के यूज़ में भी नहीं ला सकते हैं, ठीक है।
We see then that we choose a material to make an object depending on its property and the purpose for which the object is to be used. तो हम लोग क्या देखते हैं कि कौन सा ऑब्जेक्ट किस लिए बना है, वो चीज़ हम लोग देख के करते हैं उसकी प्रॉपर्टी पे, कि ग्लास का प्रॉपर्टी क्या है कि ग्लास होना चाहिए मेटल का ताकि वो पानी को होल्ड रख सके, होल्ड कर सके। वहीं कपड़ा को देखो तो कपड़ा में थोड़ी ना वो छान के नीचे गिर जाएगा रिस्क। तो ये चीज़ है। So what are all the properties of material that would be important for their uses? Some properties are discussed here. <coughs> बोल रहा है कि कुछ मटेरियल की प्रॉपर्टी है, यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। जैसे अपीयरेंस की बात करें कि दिखता का कोई चीज़ कैसा है, तो हम लोग अपीयरेंस मतलब दिखने में चमक कैसा है वगैरह सब, ठीक है, धुंधला है ऐसा चीज़, ठीक है। Material usually look different from each other. Wood looks very different from iron, iron appear different from copper or aluminium. At the same time, there be some similarities between iron, copper and aluminium that are not in there in wood. बोल रहा है अपीयरेंस, अब हर मटेरियल को देखोगे तो अलग-अलग तरीके का दिखाई देता है। अगर हम लोग लकड़ी की बात करें तो लकड़ी क्या डिफरेंट पूरी तरह से होगा किसी मेटल से। आयरन को और लकड़ी को मिलाओ तो देखो क्या होगा, दोनों में डिफरेंट हो जाएगा। अगर वहीं कुछ दूसरा सिमिलैरिटीज़ हम लोग को देखना है कॉपर आयरन एल्यूमिनियम में, जो कि वो लकड़ी में नहीं होता है, ठीक है। एक्टिविटी नंबर थ्री क्या है, कह रहा है collect small pieces of different materials, paper, cardboard, wood, copper wire, aluminium sheet, chalk. Do any of these appear shiny? Separate the shiny material into group. जो जो चीज़ दिया गया है उन सारे चीज़ों को आपको कलेक्ट करना है और छोटे छोटे टुकड़े को कलेक्ट करना है और इसमें से उन सारी चीज़ों को सेपरेट करना है जो कि शाइनी मटेरियल हो, जो चमकता हो, ठीक है। Now observe as the teacher cut each material into two pieces and look at the fresh cut surface. What do you notice? Does the freshly cut surface of the some of these material appear shiny? Include this object also in the group of shiny materials. बोल रहा है कि अगर आपने देखा होगा कि कोई चीज़ ये है तो इसको अगर काटा जाएगा ना तो ये जो अंतिम जो छोर होता है जहाँ से काटा गया है तो वो चीज़ थोड़ा सा शाइनी दिखाई देता है, ठीक है। अगर वहीं हम देखें देखिएगा कि अगर कोई रड वगैरह होता है जो लोहे का होता है उसको काटने पे तो वो थोड़ा शाइनी दिखता है, ठीक है।
Do you notice such a shine or luster in other material? Cut them any way as you can. Repeat this in the class with any, as many materials as possible and make a list of those which and without with and without luster. Instead of cutting, you can rub the surface of material with sandpaper to see if it has luster. बोल रहा है कि यही चीज़ कि हर एक एक ऑब्जेक्ट को काट काट के ऐसे देखना है कि उसके जो अंतिम छोर है जहाँ से कट किया गया है वो वहाँ पे लस्टर है कि नहीं, चमक है कि नहीं, शाइन कर रहा है कि नहीं, ठीक है। ठीक है, ये सारी चीज़ों को रिपीट करना, अगर नहीं कर सकते तो उसको थोड़ा सा रब करके देखना है कि वो उसमें चमक है कि नहीं। तो ये हम लोगों को क्या पता चलता है कि हर ऑब्जेक्ट का कि जो अपीयरेंस है अलग अलग होता है, ठीक है। कोई ज़्यादा कोई चमकता है, कोई कम। और देखिए materials that have such lustre are usually metal, iron, copper, aluminium and gold are example of metals. Some metals often lose their shine and appearance dull, appear dull because of the action of air and moisture on them. We therefore notice the luster only on their freshly cut surface. When you visit an ironsmith or workshop, look out for freshly cut surface of metal rod to see if they have luster. देखिए लस्टर जो चमक होता है मेनली आप देखिएगा तो मेटल में पाया जाता है, ठीक है, जैसे आयरन, कॉपर, तो ये सब देखते हैं तो इन सब पे ज़्यादा चमक होता है। अगर वहीं हम बात करेंगे तो ये जो चमक होता है किसी किसी का ज़्यादा होता है, और ये मेटल क्या होता है अपना लॉस कर सकता है जब हवा के कांटेक्ट में रहेगा, मॉइस्चर के, नमी के, तो जंग लग जाता है तो उसका, ठीक है। जब वहीं फ्रेश वाला जो कट रहेगा किसी मेटल का तो वो कितना चमकता है। अगर वो आप देखिएगा लोहार के पास जाइएगा तो देखिएगा जो उसका जो लोहा का नया नया जो चीज़ जितना भी औजार बनाया रहता है, मेटल रड होता है जो भी, वो बहुत ही फ्रेशली जो होता है वो उसकी चमक बहुत अच्छा होता है, ठीक है। आई होप ये इतना तक जितना मैंने समझाया है आप उसको समझ में आया होगा। हार्डनेस, कठोरता के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। When you press different material with your hand, some of them may be hard to compress while other can be easily compressed. Take a metal key and try to scratch with it the surface of a piece wood, aluminum, a piece of stone, a nail, candle, chalk, any other material or object. You can easily scratch some materials while some cannot be scratched so easily. Material which can be compressed or scratched easily are called soft, while some other materials which are difficult to compress are called hard. For example, cotton or Soft while iron is hard. Hardness हम लोग किस चीज़ पे हम लोग कि कोई चीज़ क्या है, कोई मटेरियल की कितना हार्ड है, ये चीज़ हम लोग किस पे डिसाइड करते हैं कि वो कितना कंप्रेस हो सकता है, किसी को दबाया जा रहा है। अगर वहीं हम लोग किसी गुब्बारे का बात करते हैं, ठीक है, उसको दबाएंगे तो इजीली कंप्रेस हो जाएगा, तो वो क्या हो गया, सॉफ्ट मटेरियल हो गया। अगर वहीं लोहे का, लोहे का दबेगा नहीं दबेगा, ये हार्ड हो गया, ये चीज़ है हार्डनेस। कॉटन का जो होता है, जो गोल सा, जो कि प्रीवियस चैप्टर में हम लोग पढ़ा है कि पहले पूरा रहता है, फिर उसमें से बीज को निकाला जाता है, तो वो क्या होता है कि स्पंज की तरह होता है, ठीक है, तो वो सॉफ्ट होता है, ठीक है। In appearance, material can have different properties like luster, hardness, be rough or smooth. Can you think of other material that describe the appearance of material? तो वही बोल रहा है कि अलग अलग प्रॉपर्टी हो सकती है किसी मटेरियल का, तो बोल रहा है कि अलग कोई अपीयरेंस को बताना है, कोई प्रॉपर्टी। सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल। देखिए सॉल्यूबल वैसे सबस्टांस को या मटेरियल को कहते हैं जो कि घुल जाए, और इनसॉल्यूबल उसको कहते हैं जो कि ना घुले, ठीक है। Activity number 4, collect collect sample of some solid substance such as sugar, salt, chalk powder and sawdust. Take 5 glass or beaker, fill each one of them but 2/3 with water. Add a small amount of a spoonful of sugar to first glass, salt to the second, and similarly add a small amount of other to other glass. Stir the content of each them with spoon. Wait for few minutes. Observe what happened to the substance added to the water. Note your observation as soon. बोल रहा है कि एक बीकर लेना है, दो बीकर लीजिए, उसमें दो तिहाई पानी भर दीजिए। भरने के बाद एक में शुगर ऐड कीजिए और दूसरे में नमक। फिर देखना है कि उसको चम्मच से घुलाना है, फिर देखना है कि घुलता है कि नहीं, ठीक है। तो फिर आप यहाँ पे देखें 4.2 में जो चीज़, एक में आप क्या कर लीजिए, बालू रख लीजिए, एक में चीनी डाल दीजिए एक बीकर में। तो आप देखिएगा चीनी या फिर नमक डालिएगा तो वो घुल जाता है पूरे पानी में, अच्छे से गायब हो जाता है। लेकिन वहीं जबकि देखिएगा बालू को तो घूमता घुलता नहीं, वो नीचे तलछट में बैठ जाता है। तो सॉल्यूबल किसको कहते हैं, जो पानी में घूम घुल जाए, ठीक है, पूरे अच्छे तरीके से। और इनसॉल्यूबल किसको कहते हैं, जो कि ना घुले।
एक्टिविटी नंबर फाइव में select sample of vinegar, vinegar, lemon juice, mustard oil और कोकोनट ऑयल, केरोसिन और एनी अदर लिक्विड। अब इसमें हम लोगों को क्या करना है, एक्टिविटी नंबर फाइव में कुछ सैंपल विनेगर, लेमन जूस वगैरह ये सब चीज़ जितने भी लिक्विड हैं उन सारी चीज़ों को क्या करना है, एक सैंपल लेना है और एक ग्लास का टम्बलर लेना है, उसको आधा fill it up to half with water, आधा पानी से क्या करना है आपको भर देना है। Add a few spoon full at one liquid to this and stir it well. और फिर उसमें कोई एक लिक्विड जो ऊपर दिया गया है इसमें से किसी एक लिक्विड को उसके अंदर डालना है, फिर देखना है कि क्या होता है। फिर उसको घोलना है अच्छे से, घोलने के बाद फिर इसी तरीके से आपको ये एक्टिविटी करना है अलग-अलग लिक्विड का। फिर आप देखिएगा कि क्या होता है। तो ये सारे ये टेबल दिया गया है आपको, ये सारा चीज़ आपको करके देखना है, ठीक है। We notice that some liquid get completely mixed with water, some other do not mix with water and form a separate layer when kept aside of some time. तो हम लोग ये जो एक्टिविटी फाइव करेंगे अलग-अलग लिक्विड के साथ, तो हम देखेंगे कि कुछ जो लिक्विड है पानी में पूरी तरह से घुल जाते हैं, जबकि दूसरे क्या होते हैं लिक्विड अच्छे से नहीं घुल पाते हैं या फिर वो ऊपर सतह पे आ जाते हैं, ठीक है। Some gases are soluble in water, कुछ गैसेस क्या होते हैं सॉल्युबल होते हैं वाटर में, क्योंकि वाटर में भी ऑक्सीजन गैस घुला होता है, जिससे कि जो जलीय जीव हैं जितने भी वाटर एनिमल हैं वो उसमें सर्वाइव कर सकें, ठीक है। जो प्लांट वाटर प्लांट है जो पानी के अंदर वो भी सर्वाइव कर सकें, ठीक है। ऑब्जेक्ट में फ्लोट और सिंक इन वाटर। देखिए और कोई वस्तु है तो वो पानी पे क्या हो सकता है, तैर भी सकता है और डूब भी सकता है। तो ये चीज़ हम लोग पढ़ने वाले हैं इसमें। वाइल डूइंग एक्टिविटी फोर, जिस हम लोगों ने एक्टिविटी फोर देखा तो इसमें हम लोगों ने बहुत सारे लिक्विड को देखा, तो लिक्विड को मिला मिला के बहुत सारी एक्टिविटीज़ की। फिर हम लोगों ने उसमें रिज़ल्ट एक टेबल बनाया कि कौन सा पानी में अच्छी तरह से घुल जा रहा है, फिर कौन सा पानी में तैरता। तो हम लोगों ने बहुत सारे ऐसे मटेरियल्स देखे जो कि क्या पानी में पूरे तरह से मिक्स हो जाते हैं या फिर तैरने लगते हैं। तो इसमें वही कहा है कि ऑब्जेक्ट क्या हो सकता है, फ्लोट कर सकता है और सिंक कर सकता है। तो अगर हम देखें कि अगर हम लोग तालाब पे के सतह पे अगर कोई क्या होता है, पत्ता अगर ड्राई लीफ गिरता है तो वो तैरने लगता है, और वहीं अगर हम लोग पत्थर हम लोग फेंकते हैं तालाब में तो वो डूब जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ इसमें बताया गया है। अब हम लोग बात करते हैं ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी क्या होता है? ट्रांसपेरेंसी जो पारदर्शिता, जो कि किसी चीज़ को देख सके हम लोग। हम लोगों ने अक्सर क्या होगा, हाइड एंड सीक खेला होगा, ठीक है। तो हम लोग ऐसे जगह पे छिपते हैं जहाँ पे हम लोग को कोई ढूंढ ना सके। हम लोग ऐसे तो जगह पे छिपेंगे नहीं, या फिर किसी ग्लास के पीछे तो छिपेंगे नहीं, छिपेंगे नहीं जिससे कि कोई हम लोग को देख सके। ऐसा तो हम लोग नहीं ना करते हैं कि अगर हम लोग लुक्का छिपी खेलते हैं तो हाइड एंड सीक, तो हम लोग जब हाइड एंड सीक खेलते हैं तो हम लोग ऐसे जगह पे तो कोई चीज़ दिखाई ना दे वैसे जगह पे हम लोग छिपते हैं। और वहीं हम लोग देखेंगे बनिए के दुकान पे तो कोई जो चीज़ मेन जो चीज़ खाने वाला या फिर कोई मिठाई वगैरह रहता है तो वो वो क्या करता है, किसी ट्रांसपेरेंट बोतल में रखता है, कोई डब्बे में रखता है, जैसा कि as you can see here in this picture, ठीक है। तो हम लोग ऐसे देखते हैं ताकि वो आसानी से हम लोग को दिख जाए और वो हम लोग खरीद सकें। तो इसलिए बनिया वाला भी इस तरीके का लगा के रखा रहता है। तो हम लोग देखेंगे कि ऑब्जेक्ट किस किस तरीके का ट्रांसपेरेंसी में होता है, ठीक है। ट्रांसपेरेंसी का मतलब कि उसमें कितना हम लोग देख सकते हैं उसको, ठीक है। तो कुछ हम लोग देखेंगे कि कुछ ऐसे जैसे ग्लास हो गया, प्लास्टिक हो गया, कोई ऐसे ऑब्जेक्ट हम लोग देखेंगे जिसके आर पार हम लोग देख सकते हैं, जबकि और दूसरे वहीं ऑब्जेक्ट को देखेंगे तो हम लोग उसके आर पार नहीं देख सकते। जैसे कि कोई मेटल हो गया, कोई कार्डबोर्ड हो गया, ये सब चीज़ के हम लोग आर पार नहीं देख सकते हैं। तो ये सब ओपेक मटेरियल हो गया, ठीक है। तो हम लोग इसको क्या कहते हैं, ओपेक मटेरियल। तो एक्टिविटी नंबर सिक्स में दिया हुआ है कि take a sheet of paper and look through its toward a little bulb, make a note of your observation, now put two three drops. पूरा है कि एक पेपर लेना है, शीट ऑफ पेपर, और फिर उसको देखना है लाइट जलते हुए बल्ब की तरह उसको लगा के ऐसे देखना है, ठीक है। जिस तरीके से ये लड़का सब देख रहा है उस तरीके से देखना है, ठीक है। और फिर एक बार क्या करना है कि उसमें तेल लगा देना है, चारों तरफ फैला देना है, फिर उसमें देखना है, ठीक है। तो हम लोग क्या देखेंगे, देखिए हम लोग क्या देखेंगे कि वो हल्का हल्का दिखाई देने लगता है, ठीक है।
तो देखिए ट्रांसपेरेंट मटेरियल किसको कहते हैं, जिससे हम लोग पूरा देख सकें, ठीक है। जैसे कि ये शीशा हो गया, कोई साफ प्लास्टिक हो गया जिससे कि हम लोग आर पार देख सकते हैं, वो चीज़ हो गया। तो इसको वैसे ऑब्जेक्ट को क्या कहते हैं हम लोग, जैसे ग्लास, वाटर, एयर, इसे हम लोग क्या आर पार देख सकते हैं, तो इसको ट्रांसपेरेंट मटेरियल कहा जाता है, ठीक है। अब हम लोग जो जैसे कि कागज़ का बताया गया है कि कागज़ पे थोड़ा सा तेल लगाओ फिर देखो, एक कागज़ से देखते हैं तो अच्छा से नहीं दिखाई देता, अगर देखना है तो थोड़ा सा क्या करना पड़ता है, उसमें अगर तेल लगा लेते हैं तो उसमें फिर अगर देखते हैं तो हल्का हल्का पूरा दिखाई देने लगता है। तो वो ऐसे ऑब्जेक्ट को क्या कहते हैं, ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट कहते हैं। ट्रांसलूसेंट जिसमें क्लियर नहीं दिखाई देता है लेकिन दिखाई देता है कि क्या है, तो वो उससे ऑब्जेक्ट टू ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट कहते हैं। और एक होता है ओपेक ऑब्जेक्ट। ओपेक ऑब्जेक्ट वैसे ऑब्जेक्ट को कहते हैं जो कि जिससे कि हम लोग आर पार देख ही नहीं सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट है, अब आपको बताना होगा कि ये जो किया गया है कि अगर आपने देख कभी किया हो कि टॉर्च जलाकर अपने उसके हाथ रखिएगा तो देखिएगा कि लाइट थोड़ा थोड़ा आता है, ठीक है। तो आप क्या कहेंगे अपने पाम को, या जो हथेली है कि वो ट्रांसपेरेंट है या ट्रांसलूसेंट है या ओपेक है, ठीक है। ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो आपने ये चीज़ समझ गया कि ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट क्या होता है, जिससे कि हम लोग आर पार देख सकते हैं। और ट्रांसलूसेंट ऑब्जेक्ट उसे कहते हैं जिससे हल्का हल्का दिखाई देता है, जो क्लियर नहीं दिखाई देता है। और वहीं ओपेक ऑब्जेक्ट की बात करें तो वैसे ऑब्जेक्ट को कहते हैं जिससे कि हम लोग आर पार देख ही नहीं सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ कीवर्ड्स दिए हुए, हार्ड मतलब तो कठोर होता है, इनसॉल्युबल जो घुल ना सके, लस्टर मतलब चमक, मटेरियल मतलब पदार्थ, मेटल मतलब धातु, ओपेक मतलब जिसका अपारदर्शक, जिसको देखा न जा सके, रफ मतलब तो रुखड़ा होता है, टफ जो होता है, सॉल्युबल घुला हुआ है, ट्रांसलूसेंट मतलब थोड़ा थोड़ा जो दिखाई देता है, ट्रांसपेरेंट मतलब पूरे पारदर्शी होता है, ठीक है। तो ये था। तो आइए कुछ समरी में पढ़ लेते हैं। Object around us are made of very large variety of material. हम लोग के आसपास का जो ऑब्जेक्ट होता है अलग अलग मटेरियल से बना होता है। दूसरा पॉइंट में हम लोग जिसमें दिया है कि given material could be used to make large number of object, it is also possible that an object could be made of single material और of many different types of material. ये दूसरे पॉइंट में ये कह रहा है कि किसी एक ऑब्जेक्ट से अलग अलग चीज़ बन सकता है, तो ये बात सही है। जैसा कि हम लोगों ने देखा कि लकड़ी से बहुत सारी चीज़ें बन सकती है, प्लास्टिक से बहुत सारी चीज़ें बन सकती हैं, ठीक है। तीसरा पॉइंट कह रहा है कि different types of material have different property, और अलग अलग मटेरियल का जो प्रॉपर्टी होता है, जो गुण होता है, अलग अलग होता है, कोई हार्ड होता है, कोई सॉफ्ट होता है। अपीयरेंस की बात करें तो किसी में चमक होता है, किसी में नहीं होता है। अगर पारदर्शिता के ट्रांसपेरेंसी के का रूप देखें तो कोई पारदर्शी होता है, वहीं कोई अपारदर्शी होता है, कुछ थोड़ा थोड़ा दिखाई देने वाला होता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। सम मटेरियल शाइनी अपीयरेंस, ठीक है, और जबकि दूसरे नहीं होते हैं, कुछ रफ होते हैं, कुछ स्मूथ होते हैं, ये चीज़ें हैं। और ये पांचवा पॉइंट बोल रहा है कि कुछ मटेरियल जो पानी में घुल सकते हैं और कुछ नहीं घुल सकते हैं। और यहाँ पे दिया हुआ है ट्रांसपेरेंट और मटेरियल के एग्जांपल। ग्लास क्या हुआ, ट्रांसपेरेंट हो गया है, वुड क्या हुआ और मेटल क्या ओपेक ऑब्जेक्ट हो गया। और कुछ मटेरियल क्या होता है ट्रांसलूसेंट, जिससे आधा हल्का हल्का दिखाई देता है, ठीक है। तो ये चीज़ है। Materials are group together on the basis of similarity. और मटेरियल को कैसे ग्रुप किया जा सकता है, उसमें कुछ समानताएं देखकर, ठीक है, कि ये चीज़ समानता है या फिर उनकी डिफरेंसेस हैं, उन सब चीज़ों पे वो लोग कर सकते हैं। तो इससे क्या होता है, हम लोगों को कन्वीनियंट होता है किसी चीज़ को ग्रुप कर देने से पढ़ने में उनकी प्रॉपर्टी के बारे में। तो हम हम लोगों ने ये जाना इस चैप्टर में, हम लोगों ने मेनली क्या जाना कि कौन से सब्जेक्ट को किस ग्रुपिंग में रखना है। तो ये ग्रुपिंग क्यों किया गया, हम लोग पढ़ने का मकसद क्या था, ये ये था कि हम लोग कोई भी चीज़, जो चीज़ होता है, जैसे कि एक बुक स्टॉल पे जाइएगा तो देखिएगा कि, या फिर लाइब्रेरी में, तो हर चीज़ ग्रुपिंग में रहता है। जैसे कि कोई एसएसटी का बुक है या फिर साइंस का बुक है तो एक लाइन में रहेगा, ताकि इजीली उसको हम लोग वहाँ से उस चीज़ को निकाल सकें। वहीं रैंडमली कोई चीज़ रखा रहेगा तो नहीं समझ में आएगा, ठीक है। तो इससे क्या होता है, हम लोग को कन्वीनियंट होता है किसी चीज़ को स्टडी करने में, इसलिए हम लोग कैटेगराइज करते हैं, उसको ग्रुपिंग करते हैं उसके सिमिलैरिटी उसके बेसिस के आधार पर कि क्या चीज़ें हैं। और ये इस एक्सरसाइज में आपको करना है ये कि वैसे ऑब्जेक्ट का नाम बताना है जो कि लकड़ी से बने होते हैं, ठीक है, और किस किस में साइन होता है, इन सब चीज़ों को बताना है आपको। और ये सब तो आप कर ही लेंगे, match the following true false वगैरह ये सब चीज़। तो यही सब है दोस्तों, ये आप आराम से कर सकते हैं। इसमें से ऑड फाइंड करना है आपको, ठीक है। इसमें ऑड की, इसमें ऑड क्या है तो आप देख सकते हैं, चेयर, बेड, टेबल, कबोर्ड, ये सब क्या होता है, लकड़ी से बना होता है। जबकि बेबी क्या है, इसमें ऑड हो गया, इसमें बोट ऑड हो जाएगा, ये सब फ्लावर है, ठीक है। ये सब क्या है, मेटल है, जबकि सैंड बालू होता है, ये अलग हो जाएगा।
वहीं sugar, salt, sand, copper sulphate अलग हो जाएगा, ठीक है। ये सब चीज़ें हैं। और ये देखना है आपको, चेक करना है कि ऑयल डालकर पानी में कि क्या होता है, तैरता है या नहीं, ठीक है। ये राउंड शेप का और अदर शेप का उसको ग्रुप करके बताना है आपको। तो ये था दोस्तों, कैसा लगा वीडियो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो अंत तक देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।